कहते हैं कि सियासत सत्ता के लिए होती है और सत्ता प्राप्त करने के लिए जो भी किया जाता है वो सब जायज़ है, चाहे वो दल बदलने की बात हो या फिर पाला बदलने की बात हो या धोखा देने की बात हो अपने साथियों को। इन सारी बातों को लेकर के Bihar की राजनीति में खूब चर्चाएँ होती हैं और इस पूरे जद में नीतीश कुमार पर बार-बार सियासत में कुछ भी करने का दावा किया जाता है। नीतीश कुमार ने अपने राजनीतिक जीवन काल में ऐसा कई बार हुआ है जो कि उन्होंने या तो सत्ता के लिए पाला बदला है या फिर सत्ता के लिए उन्होंने ऐसी रणनीतियाँ बनाई हैं जो उनके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हुई हैं। लेकिन आने वाले समय को लेकर के जिस तरह से नीतीश कुमार ने लगातार जब से महागठबंधन के साथ सरकार बनाई है तब से लगातार वो कह रहे हैं कि अब उन्हें कुछ नहीं चाहिए, वो सिर्फ विपक्ष को एकजुट करना चाहते हैं, देश को बचाने और संविधान को बचाने के लिए वो भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से दूर रखना चाहते हैं। और यही कारण है कि वो मुहिम के हिस्सा हैं जिसमें वो भाजपा विरोधी जितनी भी पार्टियां हैं उन्हें एकजुट करना चाहते हैं। इस अभियान में कई लोग लगे हुए थे। इससे पहले भी हमने आपको बताया था कि जी ट्वेंटी थ्री को लेकर के जहां सोनिया गांधी आगे बढ़ी थी, वहीं ममता बनर्जी ने भी प्रयास किया था। प्रयास तो बहुत दिनों तक प्रशांत किशोर ने भी किया था और वहीं लालू प्रसाद के साथ-साथ आपने देखा होगा कि शरद पवार सहित कई नेताओं ने विपक्ष को एकजुट कराने और करने का पूरा पूरा प्रयास किया था। लेकिन नीतीश कुमार अब इसमें आगे बढ़ गए और खुल करके विपक्षी एकता की बात कर रहे हैं। इन सब के बीच में आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी इस पूरी प्रक्रिया को बहुत करीब से और बहुत पैनी नज़र से देख रही है। भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि नीतीश कुमार पर भरोसा नहीं किया जा सकता है। इसके पीछे कई कारण बताए जा रहे हैं। आपको बता दें कि इन सारी बातों के बीच में कहा यह जा रहा है कि नीतीश कुमार कुर्सी का त्याग नहीं करेंगे और जब अधिक दबाव लालू प्रसाद और तेजस्वी यादव बनाएंगे तो उनके हाथ से सरकार भी चली जाएगी। नीतीश कुमार पर कभी भरोसा नहीं। हमने पिछली खबर में आपको बताया था कि जो लिटमस टेस्ट चल रहा है नीतीश कुमार का, उसमें पूरी तरह से सफल नहीं हो पाए हैं। विपक्षी एकता को एकजुट करने में नीतीश कुमार काफ़ी अभी मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि विपक्ष अभी तक तैयार नहीं है। कई नाम हमने आपको गिनाए थे जो नीतीश कुमार के साथ खड़े नज़र नहीं आ रहे हैं। इसके साथ ही सबसे बड़ी बात यह है कि नीतीश कुमार के पार्टी के भीतर भी खलबली मची हुई है। जब से नीतीश कुमार एनडीए को छोड़ करके महागठबंधन के तरफ शिफ्ट हुए हैं, तब से उनके विधायक और सांसदों में भीतर ही भीतर भय व्याप्त है।
क्या उन्हें आने वाले चुनाव में 2024 और 25 में टिकट कंफर्म मिलेगा या फिर उन्हें राष्ट्रीय जनता दल के साथ हुए गठबंधन में टिकट से वंचित रहना पड़ेगा? क्योंकि पहले भी आप देख चुके हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने नीतीश कुमार को अपने साथ रखने के लिए अपने कई सांसदों की कुर्बानी दे दी थी, जिसके चलते भारतीय जनता पार्टी में भी खलबली मची थी। लेकिन भारतीय जनता पार्टी चूँकि इस तरह से अपने चीज़ों को मैनेज करती है कि उसने कर लिया, लेकिन 43 विधायकों वाली जो जदयू है उसमें खलबली मची हुई है। और कहा यह जा रहा है कि जिस तरह से नीतीश कुमार ने ये कह दिया है कि वो प्रधानमंत्री के उम्मीदवार नहीं हैं, उसके बाद से पार्टी के भीतर और खलबली मच गई है। वहीं आपको दूसरी तरफ बता दें कि भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि नीतीश कुमार तेजस्वी यादव को किसी भी हाल में कुर्सी नहीं सौंपेंगे। इन सारी बातों को लेकर के अब जबकि चर्चा हो रही है और जेडीयू सीधी तौर पे हमलावर है, गृह मंत्री अमित शाह को कटघरे में खड़ा कर रहे हैं। एक तरफ ललन सिंह, ललन सिंह ने स्पष्ट तरीके से कहा है कि शाह के साथ नीतीश कुमार ने कोई धोखा नहीं किया है, बल्कि जेडीयू को के साथ केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने बड़ा धोखा किया है और वो पूरी पार्टी को तहस नहस करना चाहते थे। इस पूरे मामले पर राजीव रंजन सिंह और ललन सिंह ने अपना बयान दिया है और जिस अंदाज में उन्होंने कहा है वो अंदाज बड़ा ही निराला है। इससे पहले भी आपको कई बार देखने को मिला होगा कि ललन सिंह पहले पक्षधर हुआ करते थे एनडीए के साथ रहने के, लेकिन अचानक से जब मामला उनके मंत्रिमंडल का नहीं बना तो तो ललन सिंह हमलावर हो गए। उन्हें हालांकि अध्यक्ष पद मिला, अध्यक्ष पद मिलते ही सबसे पहला काम उन्होंने किया कि एनडीए से नीतीश कुमार को निकाल करके महागठबंधन के तरफ ले आए। कई तस्वीरें भी सामने आपको नजर आई होंगी जिसमें सारथी के रूप में ललन सिंह नजर आ रहे हैं और अर्जुन की भूमिका में नीतीश कुमार हैं। लेकिन इन सारी बातों पर भारतीय जनता पार्टी का सीधे तौर पे कहना है और भारतीय जनता पार्टी ने जो माया जाल बिछा रखा है उस माया जाल में नीतीश कुमार फंसेंगे, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। एक तरफ जहां नीतीश कुमार के पुराने दोस्त सुशील मोदी को एक्टिव कर दिया गया है, जिस तरह से 2015 में Bihar की सत्ता से बाहर होने के बाद भारतीय जनता पार्टी ने एक्टिव किया था सुशील मोदी को, और सुशील मोदी ने दो साल के अंदर ही सरकार का तख्ता पलट करवा दिया था। वहीं आपको बता दें कि और कई ऐसे मायाजाल बुने हुए हैं जिसमें भारतीय जनता पार्टी ने नीतीश कुमार को सीधा ऑफर दिया है। और नीतीश कुमार ही क्यों, नीतीश कुमार के सांसद से लेकर के विधायकों तक को भारतीय जनता पार्टी ने ऑफर दिया है, जिस ऑफर को लेकर के ये कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार इस माया जाल में निश्चित रूप से फंसेंगे और तेजस्वी यादव को एक बार फिर से छोड़ेंगे। हम लगातार इस बात और इस खबर पर टिके हुए हैं, क्योंकि एक तरफ जहां नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव बेहतर सामंजस्य और तालमेल का कोशिश कर रहे हैं, इसका संदेश भेज रहे हैं आम जनता के बीच, वहीं भारतीय जनता पार्टी इसे मात्र दिखावा और नीतीश कुमार का नेक्स्ट प्लानिंग का हिस्सा बता रही है। देखना होगा कि भारतीय जनता पार्टी किस तरह का माया जाल बिछाती है और उसमें नीतीश कुमार फंसते हैं कि नहीं फंसते हैं। आने वाले वक्त में Bihar की राजनीति में अभी और कई नरम गरम बातें देखने को मिलेंगी और उथल पुथल भी देखा जा सकता है। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ। भीतर की खबर में हम आपसे यहीं विदा लेते हैं। अगली खबर में जल्दी ही मुलाकात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।